Hello Friends, agar aap abhi tak Android phone use kar rahe the aur aapne jitne bhi contact number है वो सारे Gmail आईडी पर सेव कर रखे थे और हाल ही में आपने iPhone को परचेज कर लिया और आप iPhone पर शिफ्ट हो चुके हैं, तो Gmail अकाउंट पर जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर है वो आप अपने iPhone में सेव करना चाहते हैं, तो आज की इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि Gmail आईडी के कॉन्टैक्ट नंबर को अपने iPhone में कैसे सेव कर सकते हैं। तो video को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। किसी भी iPhone में Gmail अकाउंट के कॉन्टैक्ट नंबर को सेव करने के लिए सबसे पहले iPhone में कॉन्टैक्ट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके iPhone में जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव हैं वो आपके सामने निकल कर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे iPhone में 78 कॉन्टैक्ट नंबर सेव हैं। तो यहाँ पर मैं अपने Gmail आईडी के कॉन्टैक्ट नंबर को सेव करना चाहता हूँ, तो उसके लिए ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाता है प्लस का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐड ईमेल, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जिस भी Gmail आईडी पर आपके कॉन्टैक्ट नंबर सेव हैं उस Gmail आईडी को यहाँ पर टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद डन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Gmail आईडी को टाइप कर लिया है, ऊपर डन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी Gmail आईडी देखने को मिल जाती है। अब आपको अपनी Gmail आईडी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन जाता है गूगल का, इस पर क्लिक करेंगे। गूगल पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने Sign-in का पेज ओपन होकर आ जाएगा। अभी आपने जो भी Gmail आईडी को टाइप किया था उस आईडी को यहाँ पर फिर से टाइप करेंगे। Gmail आईडी को टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट का, इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपकी जो भी Gmail आईडी है उसका यहाँ पर पासवर्ड टाइप करेंगे। पासवर्ड को टाइप करने के बाद नीचे ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट का, इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। अगर अपनी Gmail आईडी का पासवर्ड सेव करना चाहते हैं तो सेव पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। अगर आप पासवर्ड को सेव नहीं करना चाहते तो नॉट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नॉट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करते ही अगर आपकी Gmail आईडी पे टू स्टेप वेरिफिकेशन लगा हुआ है तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन जाता है ट्राई अनदर वे, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं टू स्टेप वेरिफिकेशन का कोड अपने मोबाइल नंबर पर लेना चाहता हूँ, तो इसके नीचे ऑप्शन मिल जाता है get a verification code at, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो भी आपकी Gmail आईडी से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर OTP जाएगा, उस OTP को यहाँ पर टाइप करेंगे। OTP टाइप करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपका Gmail अकाउंट iPhone में सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। अब यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर को सेव करने के लिए नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है कॉन्टैक्ट्स का, इस पर एनेबल करेंगे। एनेबल करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है कीप ऑन माई iPhone, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अब यहाँ पर सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते ही अब वापस कॉन्टैक्ट्स पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर Gmail आईडी के कॉन्टैक्ट्स नंबर लाने के लिए ऊपर आपको ऑप्शन जाता है ग्रुप का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा ऑल Gmail, इस पर क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद डन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपकी जो भी जीमेल आईडी आपने टाइप की थी उस पर जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव थे वो आपके इस कॉन्टैक्ट्स में आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब यहाँ पर मेरे जो भी जीमेल आईडी पर कॉन्टैक्ट नंबर सेव थे वो सारे आ चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं, यानी कि सेवन एटी थ्री को टोटल कॉन्टैक्ट्स हैं। तो इस तरीके से आप अपने आईफोन में जीमेल आईडी के कॉन्टैक्ट्स को ला सकते हैं और उसे सेव कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।